दोस्तों, इस flipkart के बीबीडी सेल के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि प्रोडक्ट तो बाय करना चाहते हैं, लेकिन वो एक साथ फुल पेमेंट नहीं कर पा रहे, उनको उस प्रोडक्ट की ईएमआई बनवानी है और भाई ईएमआई बनवाने के लिए उनके पास क्रेडिट कार्ड ही अवेलेबल नहीं है। तो भाई इस सिचुएशन में आपके पास ऑप्शन आता है कि भाई आप क्या करो, क्योंकि अगर आप डेबिट कार्ड की तरफ जाते हो तो भाई वहां पे ऐसे बहुत ही कम चांसेस होते हैं, समझ जाओ कि वन परसेंट चांस है कि आपको डेबिट कार्ड पे ईएमआई का ऑप्शन दिया जाए। लेकिन वहीं पे अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो भाई उस पर आपको हंड्रेड परसेंट ईएमआई का ऑप्शन मिलेगा और वहां पे आपको नो कॉस्ट ईएमआई मिलेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूं। यहां पे आप देख सकते हो मैं flipkart के सर्च बॉक्स में आ चुका हूं और यहां पे मैं एक फोन सर्च करने वाला हूं जो कि मैं आपको लाइव एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा। यहां पे आप देखो मैंने सैमसंग गैलेक्सी X23 FE लिख दिया है और यहां पे मैं सिंपली मेरे पास दो ऑप्शन आते हैं, सबसे पहला बाय now का और दूसरा पे विद ईएमआई का। तो भी मैं दूसरे ऑप्शन के साथ जाता हूं, पे विद ईएमआई पे। मैं सिंपली इसको स्किप करता हूं। स्किप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ऑर्डर समरी है उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का फोन है और मैं इसको ईएमआई के अंदर मतलब परचेज करना चाहता हूं। अब देखो मेरे पास कौन कौन से ऑप्शन आते हैं, एक बार मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे आप देखो सबसे पहले तो भाई जो जो कार्ड मेरे यहाँ पे सेव है वो मेरे पास कार्ड आ रहे हैं। यहाँ पे अगर मैं ऑल ईएमआई ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे आप देख लो मेरे जितने भी क्रेडिट कार्ड हैं वो सारे आ रहे हैं और मेरे पास यहाँ पे डेबिट कार्ड का भी ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पे अदर ऑप्शन के अंदर देखो Kotak Mahindra bank debit card EMI, यानी कि भाई देखो मैं एलिजिबल हूं तब मेरे को ये ऑफर दिया जा रहा है, अगर मैं एलिजिबल नहीं होता तो भाई मेरे पास ऑफर नहीं आता। लेकिन भाई मान के चलते अगर आपके पास ये ऑफर नहीं आ रहा और आप कोई क्रेडिट कार्ड भी अप्लाई नहीं करना चाहते और आपका सिविल स्कोर भी कम है तो भाई उस केस के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड का भी ऑप्शन दिया जा रहा है। अगर मैं आपको इस पर क्लिक करके दिखा रहा हूं तो यहाँ पे आप देखो मेरी दस हजार बीस रुपए की ईएमआई बनाई जाएगी तीन महीने के लिए, जो मेरी नो कॉस्ट ईएमआई रहने वाली है। यहाँ पे आप डिलीवरी चार्जेस फ्री है, पैकिंग चार्जेस ऑब्वियस बात है आपको देना ही पड़ता है और यहाँ पे आपको टोटल अमाउंट तीस हजार अंठावन रुपए का पे करना पड़ रहा है। और अगर मैं इसी को छह महीने की ईएमआई के अंदर कन्वर्ट करता हूं तो यहाँ पे आप देखो उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए प्लस में फिफ्टी नाइन रुपीज, यानी कि मेरे को ये टोटल तीस हजार अट्ठावन रुपए यहाँ पे भी पे करने हैं और पांच हजार दस रुपए की मेरी छह महीने के लिए ईएमआई बना दी जाएगी मेरे बजाज ईएमआई कार्ड के थ्रू। तो भाई देखो मैं आपको इस कार्ड के बारे में क्यों बता रहा हूं, क्योंकि भाई देखो अभी सेल के वक्त ना बजाज ईएमआई कार्ड ऐसा कार्ड है जो कि बहुत ही तगड़े लेवल पे अप्रूव किया जा रहा है। मान के चलते अगर आपका सिविल स्कोर कम भी होता है भाई तो भी आप इस कार्ड का अप्रूवल ले सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आप लाइव प्रूफ भी देख लो, अभी सेल से कुछ दिन पहले ही हमने अपने दोस्त का बजाज कार्ड बनवाया था, किसी का पिचहत्तर हजार का अप्रूवल आया, किसी का डेढ़ लाख का अप्रूवल आया और किसी किसी का तो भाई एक लाख अस्सी हजार रुपए तक का अप्रूवल आ गया। और भाई इन तीनों का सिविल स्कोर बहुत ही ज्यादा कम था। अभी चलो दोस्तों एक बार मैं आपको बता देता हूं कैसे आप फ्यू मिनट्स में अपना Bajaj EMI card instant approve करवा सकते हो। तो दोस्तों कार्ड अप्लाई का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। और सबसे पहले आपको अपना Phone numbers एंटर करना है, उसके बाद आपको गेट इट नाउ पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे कंप्लीट नाम डालना है according to your PAN card. और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो फिल डिटेल का ऑप्शन आ रहा है। अगर देखो भाई अगर आप इसको इनेबल कर देते हो तो क्रेडिट ब्यूरो के हिसाब से आपकी जितनी भी डिटेल है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे निकाल के ये फिल कर देगा।
अगर आप इसको ऑफ कर देते हो तो आपको सारी डिटेल मैनुअल फिल करनी पड़ेगी। मैं अभी के लिए इसको डिसेबल कर देता हूं क्योंकि मेरे को तो भाई पूरा प्रोसेस बताना है। इसके बाद देख सकते हो जैसे आप प्रोसीड करते हो आपका सबसे पहले यहाँ पे फुल नेम आ जाएगा। उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है, उसके बाद आपको अपने एरिया का पिन कोड डालना है। पिन कोड डालते ही आपकी यहाँ पे सिटी आ जाएगी और अपनी सिटी चूज कर लेना। उसके बाद ये देख सकते हो पूछ रहा है कि आपको अपनी एम्प्लॉयमेंट टाइप भी बतानी पड़ेगी, तो आप सिलेक्ट कर लेना आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। अगर आप सैलरीड चूज करते हो तो भाई आपके सामने कोई अदर ऑप्शन नहीं आएंगे, लेकिन अगर आप यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करते हो तो आपको जीएसटी नंबर भी देना पड़ सकता है, लेकिन वो भी ऑप्शनल है हमारा। उसके बाद आप अपना जेंडर चूज कर लेना, मेल फीमेल जो भी हो आप अपनी मर्जी के हिसाब से बता सकते हो। तो भाई सारी डिटेल फिल करने के बाद आपको प्रोसीड कर देना है। और वैसे तो इस कार्ड की लिमिट मैक्सिमम दो लाख तक मिलती है, लेकिन अभी हमारे पैन कार्ड को देखते हुए हमें अभी यहाँ पे एक लाख तक की लिमिट प्रोवाइड करी गई है। लेकिन अगर हम चाहें तो इस कार्ड की लिमिट को इंक्रीज करवा सकते हैं अगर हम अपनी ईएमआई टाइम से पे करते रहें तो। तो भाई सिंपली आपको प्रोसीड फॉर वेरिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी यहाँ पे आधार कार्ड की डिटेल उठा ली गई है और आपका परमानेंट एड्रेस भी यहीं पे शो कर रहा है। हम सीधा यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं। और इस पेज पे आप देख सकते हो सबसे पहले हमें अपने कार्ड की लिमिट शो की जा रही है। उसके बाद फर्स्ट ट्रांजेक्शन लोन लिमिट भी है हमारी पचास हजार की। तो भाई आप इसमें ज्यादा कंफ्यूज मत होना, आप अपने कार्ड से फर्स्ट ट्रांजेक्शन पे मैक्सिमम पचास हजार तक की प्रोडक्ट परचेज कर सकते हो। तो भाई दूसरी बार में आपकी जो लिमिट है वो टोटल एक लाख रुपए कर दी जाएगी। और इस कार्ड की एक ज्वाइनिंग फीस भी आपको पे करनी पड़ती है जो कि पांच सौ निन्यानवे रुपए है। और अगर आप बजाज मॉल के थ्रू शॉपिंग करते हो तो यहाँ पे आपको बत्तीस हजार से ज्यादा प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको हजारों ईएमआई के स्कीम्स और ऑफर देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद करें अगर ई कॉमर्स वेबसाइट की तो आप देख सकते हो Amazon, Flipkart, Make My Trip, Yatra, Croma, Reliance Digital और भी ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है जहां पे इस कार्ड का यूज करके आप शॉपिंग कर सकते हो। तो फिर फटाफट हम अपनी पेमेंट भी कंप्लीट कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो आपको UPI, net banking, debit card और क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे यूपीआई चूज करना, आपकी पेमेंट बहुत ही फास्ट हो जाती है। आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यूपीआई के बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे अगर आप चाहो तो क्यूआर कोड भी जनरेट करके आप पेमेंट करवा सकते हो, जो कि सबसे इजीएस्ट मेथड है। आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे आप जनरेट क्यूआर पे क्लिक करते हो आपके पास एक क्यूआर कोड आ जाएगा। आप इसे अपने पेटीएम या फिर फोन पे से स्कैन करके डायरेक्टली किसी भी बैंक के थ्रू पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपको यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करें हम कार्ड डिटेल की तो आप देख सकते हो कार्ड स्टेटस के अंदर हमारा जो कार्ड है वो इश्यू कर दिया गया है। आपको यहीं पे कार्ड नंबर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो ई मैंडेट नॉट रजिस्टर्ड। तो पेज को आप जैसे नीचे स्क्रॉल करते हो आपके पास यहाँ पे एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने Bank account की डिटेल डालनी पड़ेगी और भाई मेक श्योर करना कि जिसका भी ये ईएमआई कार्ड बन रहा हो उसी के नाम से उसका Bank account होना चाहिए और वही डिटेल आप यहाँ पे एंटर करो। तो सबसे पहले आपको अकाउंट होल्डर नेम डाल देना है, उसके बाद बैंक का आईएफएससी कोड डाल देना है, उसके बाद आपको अपना Bank account का नंबर डाल देना है। नंबर डालने के बाद आपको चूज करना है कि आपका जो Bank account है वो सेविंग है या फिर करंट है।
उसके बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन मोड चूज कर लेना है। आप चाहो तो ओटीपी के थ्रू भी कर सकते हो या फिर डेबिट कार्ड के थ्रू भी कर सकते हो या फिर आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी कर सकते हो। और आपके Bank account को वेरीफाई करने के लिए ये लोग आपके अकाउंट के अंदर एक रुपए क्रेडिट करेंगे। अगर वो पैसा क्रेडिट हो जाता है तो भाई आपका अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। और यहाँ पे इन्होंने ई मैंडेट के बारे में भी बता रखा है कि जो भी आपके लोन है, जो भी आपकी ईएमआई वगैरह है, उसको मैनुअली ना करना पड़े, इसलिए ई मैंडेट करके उसको हम ऑटोमेटिक बना देते हैं। तो वही सिंपली अब यहाँ पे आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके पास क्रिएट मैंडेट का फॉर्म आ जाएगा और इसी पे आपको सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने अपना कोटक महिंद्रा बैंक चूज किया है और मैंडेट को क्रिएट करते वक्त ही आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आपके अकाउंट से कितने पैसे मैक्सिमम डेबिट किए जा सकते हैं। तो भाई सिंपली आप देख सकते हो आपको यहाँ पे नेट बैंकिंग ऑप्शन चूज कर लेना है। उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर देना है और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। और उसके बाद थोड़ा सा ये प्रोसेसिंग होगा। अब यहाँ पे आपके बैंक का जो भी सीआरएन नंबर हो या फिर जो भी कस्टमर आईडी हो, आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। उसके बाद आपको अपना कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद अब आपके बैंक के साथ जो भी आपका डेबिट कार्ड लिंक रहेगा वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। आपको सिंपली उनमें से एक चूज कर लेना है। अब उसके बाद आपको अपने डेबिट कार्ड का पिन भी यहाँ पे एंटर कर देना है। भाई देखो ज्यादा टेंशन मत लेना, ये जो वेबसाइट है वो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट सिक्योर है, तो आप इजीली अपना डेबिट कार्ड का पिन वगैरह यहाँ पे एंटर कर सकते हो। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। और आप इस पेज पे देख सकते हो आपको बैंक की तरफ से एक कंफर्मेशन आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके कंफर्म कर देना है। आप देख सकते हो कोटक की तरफ से भी हमारा ई मैंडेट कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद ये हमको एनपीसीआई के पोर्टल पे रीडायरेक्ट कर देगा, जहां पे आपकी सारी डिटेल फिल्ड होगी। आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये जो वेबसाइट है ये पांच सेकंड के बाद ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट हो जाएगी। और भाई यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा ऑथेंटिकेशन था वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है और जो हमारा ई मैंडेट का प्रोसेस है वो भी सक्सेसफुल रजिस्टर्ड हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो आपका नाम यहाँ पे शो करेगा, आपका Bank account शो करेगा, मैंडेट डेट शो कर देगा और यहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर भी मिल जाएगा। अब नेक्स्ट पेज पे आप देख सकते हो जो हमारा कार्ड स्टेटस है वो फुली एक्टिवेट दिखा रहा है। अब हम इस कार्ड को कहीं पे भी यूज कर सकते हैं और उसके बाद जो हमारा ई मैंडेट का प्रोसेस है वो भी रजिस्टर्ड दिखा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप चाहो तो अपना बजाज ईएमआई कार्ड बनवा सकते हो और जब भी एक बार आपका कार्ड बन जाता है तो भाई आप इसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना और वहां पर आप लॉगिन वगैरह कर लेना और वहीं से आप इस कार्ड को मैनेज भी कर सकते हो और यूज भी कर सकते हो।